Hello guys, welcome to my channel. Today we study about India People and Economy book of class 12th, chapter 7, Mineral and Energy Resources. So let's begin the chapter. First point हमारा, a mineral is a natural substance of organic और inorganic origin with definite chemical and physical properties. Mineral क्या हमारा नेचुरल सब्सटेंस है, ये हमें नेचर से मिलता है और इसका जो केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है वो डेफिनेट है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ मिनरल्स रिसोर्सेज। यहाँ पे दिया गया है डायग्राम में जो मिनरल्स है उसके टाइप्स दिए गए हैं, इसी चीज़ को हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। Okay, distribution of minerals in India. Metallic minerals in India occur in the peninsular plateau region in the old crystalline rocks. जो मेटालिक मिनरल्स है वो हमारे इंडिया में पेनिनसुलर प्लेट्यू रीजन में पाया जाता है। Over 97% of coal reserve occur in the valleys of Damodar, Son, Mahanadi, Godavari. तो ये जो कोयल है हमारा वो 97% कहाँ ऑकर करता है, तो वो हमारा हो गया Damodar valley, Son, Mahanadi and Godavari. Petroleum reserves are located in the sedimentary basins of Assam, Gujarat and Mumbai high. तो जो हमारा पेट्रोलियम रिजर्व है वो कहाँ पे लोकेटेड है, तो वो असम, गुजरात और मुंबई के सेडिमेंट्री बेसिन्स में लोकेटेड है। और जो न्यू रिजर्व हो गया, ये तो पेट्रोलियम रिजर्व का पुराना था, ठीक है। न्यू रिजर्व जो पेट्रोलियम का है वो कहाँ पे है, तो वो लोकेटेड है कृष्ण, गोदावरी एंड कावेरी बेसिन में। नेक्स्ट है हमारा the north eastern plateau region, Chota Nagpur, Jharkhand, Odisha plateau, West Bengal and parts of Chhattisgarh. तो ये जो हमारे स्टेट्स हैं वो हमारे क्या है, नॉर्थ ईस्ट में है, नॉर्थ ईस्ट प्लेच्यू रीजन है ये, जहाँ पे क्या पाया जाता है, तो आयरन ओर हो गया, कोयल, मैंगनीज, बॉक्साइड और mica. The south western plateau region, Karnataka, Goa, Tamil Nadu and Kerala, ये स्टेट्स हो गए जहाँ पे क्या पाया जाता है, तो फेरस मेटल्स, बॉक्साइड और ऑल्सो क्या पाया जाता है, और क्या पाया जाता है, तो high grade iron ore, manganese and limestone. Next हमारा the north western region, this belt extends along Aravalli in Rajasthan. ये राजस्थान में है, अरावली जो क्षेत्र है उधर है। Parts of Gujarat, Gujarat is known for its petroleum deposits. Gujarat and Rajasthan both have rich sources of salts. तो गुजरात में पेट्रोलियम डिपॉजिट्स ज़्यादा है, उसके लिए जाना जाता है, और गुजरात और राजस्थान में साल्ट्स का डिपॉजिट भी ज़्यादा है। The Himalayan belt is another mineral belt where copper, lead, zinc, cobalt and tungsten are known to occur. जो हमारा हिमाल-, हिमालयन बेल्ट है वो भी हमारा क्या है, नॉर्थ में है, नॉर्दर्न एरिया में है। वहाँ पे क्या पाया जाता है, तो कॉपर, लीड, जिंक, कोबाल्ट और टंगस्टन के लिए ये जाना जाता है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे ferrous mineral, iron ore, manganese, chromite etcetera. ये क्या हमारे फेरस, फेरस मिनरल्स है, जिसमें तीन को हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। Iron ore, haematite and magnetite, ये दो हमारे हैं जो इंडिया में पाए जाते हैं और इनका जो इंटरनेशनल मार्केट में है वो उसमें भी डिमांड ज़्यादा है। 95% of total reserves of iron ore is located in the states of Odisha, Jharkhand, Chhattisgarh, Karnataka, Goa, Telangana, Andhra Pradesh and Tamil Nadu. तो जो ये स्टेट्स हैं झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, ये सब, यहाँ पे क्या है, जो टोटल रिजर्व है आयरन ओर का उसका 95% है।
Manganese used for smelting of iron ore. Manganese किस काम में आता है? तो आयरन ओर को स्मेल्ट करने के काम में आता है और ये उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश में ज़्यादा पाया जाता है। और जो तेलंगाना, गोवा और झारखंड हो गया, यहाँ पे ये माइनर प्रोड्यूसर है ये स्टेट्स, यहाँ पे ये थोड़ा कम पाया जाता है। अब हम पढ़ेंगे नॉन फेरस मिनरल्स के बारे में। नॉन फेरस मिनरल्स में आता है हमारा bauxite, used for manufacturing of aluminium. ये किस चीज़ में आता है काम? तो एल्यूमिनियम को मैन्युफैक्चर करने में आता है। उड़ीसा, झारखंड, गुजरात, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र इसके मेजर प्रोड्यूसर्स हैं। और तमिलनाडु, गोवा एंड कर्नाटका इसके क्या हैं? ये माइनर प्रोड्यूसर हैं। इसके अलावा यहाँ पे भी प्रोड्यूस होता है हमारा बॉक्साइट। ओके, अब हम आगे पढ़ेंगे और भी नॉन फेरस मिनरल्स के बारे में, जिसमें आता है हमारा copper, used for making wires, electronic motors, transformers and generators. Copper किस काम में आता है? तो wires, electronic motors, transformers and generators में ये यूज किया जाता है। Mainly occur in Jharkhand, Madhya Pradesh and Rajasthan. Mainly ये कहाँ पे होता है? तो मेजर प्रोड्यूसर इसके हैं झारखंड, मध्य प्रदेश और राजस्थान। और माइनर प्रोड्यूसर कौन कौन से स्टेट है? वो हो गया हमारा कर्नाटका, आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु। ओके, अब है हमारा नॉन मेटालिक मिनरल्स, जिसमें आता है हमारा mica, limestone, dolomite and phosphate. ये क्या हमारे ये नॉन मेटालिक मिनरल्स हैं। तो हम पढ़ेंगे अभी माइका के बारे में। Used in in the industrial and in sorry used in electrical and electronic industries. ये भी यूज्ड होता है इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्रीज में। Produce in Jharkhand, Andhra Pradesh, Telangana, Rajasthan, Tamil Nadu, West Bengal and Madhya Pradesh. और ये जो स्टेट्स हैं झारखंड, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, राजस्थान, तमिलनाडु, वेस्ट, वेस्ट बंगाल एंड मध्य प्रदेश, यहाँ पे क्या होता है? माइका प्रोड्यूस होता है। अब है energy resources. Mineral fuels are essential for generation of power required by agriculture, industries, transport and other sectors of economy. Mineral fuels like coal, petroleum and natural gas, nuclear energy, minerals are conventional source of energy. तो ये सारी चीज़ें क्या Energy Resources क्या है ज़रूरी है हमारे एग्रीकल्चर, इंडस्ट्री, ट्रांसपोर्ट के लिए, ठीक है। तो पेट्रोलियम, फ्यूल, नेचुरल गैस हो गया और न्यूक्लियर एनर्जी हो गया, ठीक है। तो ये सारे हमारे एनर्जी थे। तो हम पढ़ेंगे अभी कोल के बारे में। Used in the generation of generation of thermal power and smelting of iron ore. तो कोयल किस काम में आता है? तो थर्मल पावर को जनरेट करने के काम में आता है और स्मेल्ट करने के काम में आता है आयरन ओर को। The most important Gondwana coal fields of India are located in Jharkhand, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Maharashtra and Telangana. तो ये दो रीजन है, दो कोल फील्ड्स है, जिसमें कि फर्स्ट हमारा गोंडवाना, गोंडवाना हमारा झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और तेलंगाना में है, ठीक है। यहाँ पे ये कोल फील्ड्स हैं। और टर्सरी कोल्स कहाँ पे ऑकर करता है, कहाँ पे है? तो वो असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड में है। अब हम पढ़ेंगे पेट्रोलियम के बारे में। Petroleum is referred to as liquid gold because of its scarcity and diversified uses. तो पेट्रोलियम को रेफर्ड किया गया है, कहा गया है गोल्ड, लिक्विड गोल्ड। क्यों कहा गया है? तो इसकी कमी भी है, जैसे गोल्ड की कमी है वैसे ही पेट्रोलियम की भी कमी है। और ये क्या है, इसके डाइवर्सिफाइड यूजेस हैं, बहुत सारे यूजेस हैं। Assam, Gujarat and Mumbai are major oil fields. Assam, Gujarat और मुंबई क्या है, मेजर ऑयल फील्ड्स हैं।
दो टाइप के रिफाइनरीज है हमारे इंडिया में, फर्स्ट हो गया फील्ड बेस्ड और दूसरा हो गया मार्केट बेस्ड। डिगबोई हमारा क्या है, फील्ड बेस्ड है, और बाराउनी क्या है, वो हमारा मार्केट बेस्ड रिफाइनरी है। अब हम पढ़ेंगे natural gas, located in Tamil Nadu, Odisha, Andhra Pradesh, Tamil, Tripura, Rajasthan, Gujarat and Maharashtra. तो नेचुरल गैस हमारा इन स्टेट्स में है, आंध्र प्रदेश, त्रिपुरा, राजस्थान, गुजरात में है, ठीक है। अब नॉन कन्वेंशनल Energy Resources के बारे में पढ़ेंगे। Energy sources like solar, wind, hydrothermal and biomass. तो पहले हम पढ़े कन्वेंशनल, जिसमें कि क्या था, जो हमारा लिमिट में है, ठीक है, उसका हम यूज़ करते जाएंगे तो वो ख़त्म होते जाएगा। लेकिन जो नॉन कन्वेंशनल है वो हमारा अनलिमिटेड है, वो हमारा कभी ख़त्म नहीं होगा। लाइक विंड है तो विंड हमारा क्या है, कभी ख़त्म होने वाला है तो नहीं, ये कभी ख़त्म नहीं होने वाला है, ठीक है। तो अभी हम इसके बारे में पढ़ेंगे, इससे हमें क्या क्या एनर्जी मिलता है। Nuclear energy resources, important minerals use for generation of nuclear energy are uranium and thorium. ये दो हैं हमारे मिनरल जो किस चीज़ के काम में आता है, तो न्यूक्लियर एनर्जी को जनरेट करने के काम में आते हैं। Uranium ore is found in Rajasthan, Chhattisgarh, Maharashtra and Himachal Pradesh. Uranium हमारा रा-, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है। Thorium is mainly obtained from monazite and lime-, ilmenite in the beach sands along the coast of Kerala and Tamil Nadu. ये केरला एंड तमिलनाडु के कोस्ट में पाया जाता है। कौन सा हमारा, thorium. Solar energy, solar energy is 7% more effective than coal and oil based plants. जो हमारा सोलर एनर्जी है वो 7% ज़्यादा इफेक्टिव है कोल और ऑयल बेस्ड प्लांट्स से। 10% more effective than nuclear plants, और 10% ज़्यादा इफेक्टिव है न्यूक्लियर प्लांट से। Generally used more in appliances like heaters, cookers etcetera. और पाया कहाँ पे ज़्यादातर ये कहाँ पे यूज़ किया जाता है, तो गुजरात एंड राजस्थान। अब हम पढ़ेंगे विंड एनर्जी के बारे में। Wind energy is absolutely pollution free, inexhaustible source of energy. Rajasthan, Gujarat, Maharashtra and Karnataka favourable condition for wind energy. तो जो गुजरात, महाराष्ट्र ये सब है वो हमारा फेवरेबल कंडीशन है विंड एनर्जी के लिए, और ये क्या है, पॉल्यूशन फ्री है। हम पढ़ेंगे tidal and wave energy occur along the west coast of Asia. तो टाइडल और वेव एनर्जी कहाँ से जनरेट होता है, तो ये हमारा जनरेट होता है ओशन से। और ओशन कहाँ पे हमारा वेस्ट, वेस्ट कोस्ट में हमारे क्या है, इंडिया के ओशन है, तो वहाँ पे इसका ज़्यादा ये ऑकर करता है। नेक्स्ट है हमारा geothermal energy. When the magma from the interior of the earth come out on the surface, tremendous heat is released. This heat energy can be, can successfully be trapped and converted into electrical energy. तो जो हमारा मैग्मा है अर्थ का, वो जब बहुत ज़्यादा क्या होता है, गर्म हो जाता है, जब इंटीरियर ऑफ अर्थ से जब बाहर आता है वो अर्थ के अंदर से, तो उससे क्या होता है, बहुत ज़्यादा हीट निकलता है। तो जो हमारा जो अभी टेक्नोलॉजी है वो क्या करता है, इसको सक्सेसफुली ट्रैप्ड करता है और इसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। ये कहाँ पे होता है, तो ये हमारा, हमारे कंट्री के हिमाचल प्रदेश में होता है, हिमाचल प्रदेश जो हमारा स्टेट है वहाँ पे। Bioenergy refers to the energy derived from biological products, which includes agricultural residues, municipal industrials and other wastage. तो बायो एनर्जी क्या है, जो हमारा वेस्टेज है उससे क्या है ये बनाया जाता है, जिससे कि हमारा खाना वाना बनाने के काम में भी ये बायो एनर्जी का यूज़ होता है।
कंजर्वेशन ऑफ मिनरल्स रिसोर्सेज, तो क्या है हमारा मिनरल रिसोर्सेज, क्या है मिनरल रिसोर्सेज हमारा लिमिट में है, तो हमें इसे क्या करना चाहिए, कंजर्व करके रखना चाहिए, मैनेज करके रखना चाहिए। और जो हमारा ये नॉन कन्वेंशनल एनर्जी का है, नॉन कन्वेंशनल जो हमारा था सोर्स, उसका हम ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। सो थैंक यू गाइस, ये हमारा चैप्टर यहीं पे ख़त्म होता है। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको आगे की वीडियो मिल सके। So thank you so much.